Welcome everyone to this brand new video right here और आज इस वीडियो में हम discuss करने वाले हैं कि internship आप कैसे find कर सकते हैं ना guys before starting make sure to subscribe to this channel क्योंकि मैं ऐसे बहुत सारे interesting videos इस channel पर upload करता हूँ related to web development तो subscribe करके notification का bell दबा दो ताकि आप कोई भी update को miss ना करो तो guys इससे पहले हम ये देखें कि internship आपको कैसे मेलेगी हम पहले ही समझते कि internship होती क्यों है और आपको क्यों करना चाहिए तो basically internship में आप किसी भी company के अंदर join करते हो और वहाँ पर आप काम करते हो जिस तरीके से एक normal employee वहाँ पर company के अंदर होता है उसी तरीके से आप काम करते हो बट आपको वहाँ पर training मिलती है और आपकी salary वह उतनी नहीं होती है जितना एक full-fledged employee की होती है तो वहाँ पर आपको कम pay किया जाता है साथ ही साथ आपको वहाँ पर training मिलती है अब यहाँ पर question आता है कि like internship जो है वो हमें क्यों करने की जरुवत होती है तो internship basically इसली की जाती है कि जब भी आप college से निकलती हो या फिर आप अपना career स्टार्ट करती हो तो आपको initially इतना experience नहीं होता है कि आप एक full-fledged as an employee काम कर सोगो किसी भी company के अंदर क्योंकि आपको कोई भी practical knowledge नहीं होता है that's why you go and you do internship अब यहाँ पर question आता है कि अगर आपको internship करना है तो आपको internship के लिए क्या करना पड़ेगा अब इस सवाल का मैं जवाब दू उससे पहले हमें यह समझना होगा कि अगर आपको internship करना है तो आपको internship करने के लिए क्या requirements होती है यह क्या आपको आना चाहिए तो guys एक बहुत बड़ा problem है हमारे market में खास करकि हमारे इंडिया की जो industry है यहाँ पर students यहाँ पर क्या करते हैं graduation complete करते हैं अपना college complete करते हैं और directly internship के लिए चले जाते हैं उनको internship मिलती नहीं है या मिलती भी है तो बहुत मुश्किल से मिलती है इसका reason क्या है इसका number one reason है कि students के पास skills नहीं होती for example आपने engineering किया है आपने computer science नहीं किया है आप किसी भी web development की company में जारो internship के लिए वो आपसे ये expect करते हैं कि आपके पास basic knowledge हो थोड़ा बहुत आपको at least करना आता हो या थोड़ी बहुत skills आपके पास हो वो कैसी भी ऐसे इंसान को internship नहीं देंगे जो की complete beginner है क्योंकि वो एक company है वो real world project करती है real world project करके देती है real world products पर काम करती है it's not a training center it's not an institution जो आपको बिठा के वहाँ ये सिखाएंगे कि आपको काम कैसे करना है तो अगर आपको even internship भी चाहिए न तो आपको कुछ ना कुछ knowledge होना चाहिए जब knowledge की बात आती तो I am having a free one hour training जहाँ पर मैं आपको ये बताऊंगा कि कैसे आप अपना career start कर सकते है in web development in just 90 days तो अगर उसके लिए आपने register नहीं किया तो link में आपको नीचे description में आपको link मिल जाएगा वहाँ से आप register कर लीजिए तो guys without knowledge आपको internship नहीं मिलने बड़ी at least इतना आपको knowledge चाहिए so don't just expect कि मैं हम बस वाँ चले जाएंगे उठके चले जाएंगे और हमें बाप पर internship मिल जाएगी इसके बाद guys finally point आता कि internship आप कैसे ढूंड सकते हो तो internship अगर आपको ढूंड़ना है तो online platforms are the best platform दो platforms मैं आपको बताऊंगा which are really great when it comes to internship first is internshala.com आप सब इने नाम सुना होगा just go there make an account वहाँ पर एक account बनाओ और पूरा अपना info आप अपडेट करो वहाँ से आप internship के लिए different different search कर सकते हो और apply कर सकते हो that is the first place second is LinkedIn LinkedIn is a great place for finding jobs and internship बहुत सारे आपे companies होती बहुत सारे openings होती वहाँ पर नेटवक अपना बना सकते हो different companies के HR से आप अपने कर सकते हो it's a great thing so वहाँ पर भी आप चेक कर सकते हो this two platforms you can find a lot of internships और वहाँ पर अप्लाई कर सकते हो but before applying make sure कि आपके skills to the point हो अगर आपके skills to the point नहीं होगी you won't be able to crack internships so I hope guys ये विडियो आपको पसंद आई होगी and guys make sure to check out the free training अगर उसके रिजिटर नहीं कियो तो make sure to do that and that's it for this video thank you so much for watching and I will going to see you guys in next video bye bye